नमस्कार साथियों, Maldives से एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज आ रही है। It basically saying that ahead of March 10 deadline, civilian team has reached Maldives to take over ops from military personnel. कि मतलब Maldives जो हमारी कंट्री है इंडियन ओशन में, वहां पे जो मिलिट्री पर्सनल थे उनको रिप्लेस करने के लिए हमने देखा है सिविलियन टीम्स पहुंच गई हैं। तो ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है कि इसका बैकग्राउंड क्या है, मतलब किस कंटेक्स्ट में हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं। Will certainly be talking about that, that's one thing. दूसरी बात यह कि टेक्निकल टीम इंडिया से अराइव कर गई Maldives में। ये काफी इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि 2 फरवरी की बात है बेटे, 2 फरवरी को दोनों कंट्रीज यानी कि इंडिया और Maldives ने डिसाइड किया था that India will withdraw its military personnel from Maldives between March and May 2024। ये नौबत क्यों आई ये भी मैं बात करूंगा। तो आप ये नोटिस करें कि यहाँ पे जब नवंबर में मुइजू प्रेसिडेंट बने थे तो इन्होंने उसी समय एंटी इंडिया स्टैंड और प्रो चाइना स्टैंड अपना शो कर दिया था। ये काफी ज्यादा प्रो चाइना है, मतलब चाइना की तरफ इनका झुकाव बहुत ज्यादा है और इनके आने से ही मतलब ये देखा गया था कि किस तरह से जो भारत और Maldives के रिश्ते हैं उनमें कहीं ना कहीं कुछ हद तक तनाव जरूर देखा गया, एक टेंशन जो है वो देखी गई। ये एक फैक्ट की बात है और उसी चीज को हम लोग यहाँ पर बढ़िया तरीके से अंडरस्टैंड कर रहे हैं, बढ़िया तरीके से जानने वाले हैं। ये आप ध्यान में देखिएगा। तो ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से जो तनाव है हमने काफी बढ़ता हुआ देखा, will talk about that thing as well. Anyways, आप ये ध्यान में रखिएगा कि हमने क्या देखा है, जब भी बात आती है ये व्यक्ति की, that is Muizzu, तो इनकी और ऑपोजिशन की भी झड़प हो रही है काफी। Will talk about that as well. लेकिन आपको जो पॉइंट समझना है वो ये है बेटे कि इंडिया और Maldives की जो कंट्रोवर्सी है that is very much important. क्यों? क्योंकि रिसेंटली देखो, पहली बात तो देखो ये लक्षद्वीप है, ये Maldives है, ये कंट्री है, माले की कैपिटल है। तो हमने क्या देखा, भारत से Maldives गए हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी। ये कब की बात है? बेसिकली जनवरी 2024 की बात है। तो जनवरी स्टार्टिंग की ही बात है जब ये गए, आ, मतलब लक्षद्वीप गए हैं मोदी जी, तो इन्होंने लक्षद्वीप की बहुत तारीफ की। अब जब ये लक्षद्वीप गए, इन्होंने लक्षद्वीप की तारीफ की तो Maldives के जो लोग थे वो नाराज हो गए। क्यों नाराज हो गए? क्योंकि लक्षद्वीप की तारीफ की थी हमारे honourable prime minister Modi ji ने। लोग कंपेयर करने लगे उसकी ब्यूटी को किसके साथ? Maldives की ब्यूटी के साथ। ये एक बहुत बड़ी समस्या हो गई। तो आप ये नोटिस करें कि जब मोदी जी ने काफी सारे ट्वीट कर दिए लक्षद्वीप की ब्यूटी को प्रमोट करने के लिए, तो कुछ Maldives के ही जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं उन्होंने अभद्र टिप्पणी की। जैसे मैं मरियम शिउना की ही बात करता हूं, डेप्यूटी मिनिस्टर थी मालदीव मिनिस्ट्री ऑफ यूथ में, इन्होंने कुछ अभद्र टिप्पणी कर दी। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। पपेट ऑफ इजराइल बोल दिया, क्लाउन बोल दिया, इस तरह की इन्होंने टिप्पणी की जो कि बहुत गलत थी। और मोहम्मद म्यूजू की सरकार थी जिसमें ये मिनिस्टर थे।
तो यहाँ से क्या चीज सामने आई कि भाई भारत के जो लोग थे बहुत ज्यादा नाराज हुए, इन्होंने बाइकॉट Maldives, बाइकॉट Maldives भी बोलना स्टार्ट कर दिया, बिकॉज ऑफ कोर्स जो उन्होंने किया था वो गलत था। और आप ये मान के चले कि लक्षद्वीप की ब्यूटी तो सच में बहुत शानदार है। एनीवेज आपको ये ध्यान में रखना है कि फाइनली उन मिनिस्टर्स को रिमूव किया गया, नो डाउट अबाउट दैट। लेकिन आपको एक चीज नोटिस जरूर करनी है कि मुइज्जू की सरकार ही काफी ज्यादा प्रो चाइना रही है शुरू से। एनीवेज बात थोड़ी सी बढ़ती गई, इन लोगों को तो सस्पेंड किया ही गया, इनको तो अपनी नौकरी से हाथ धोने पड़े ही, जो भी वहां के मिनिस्टर्स थे, जो भी उनके एमपीज थे, जो भारत के खिलाफ बात कर रहे थे। लेकिन what is more important is, ये बात बढ़ती बढ़ती इतनी बढ़ गई कि Maldives ने बोला कि जो भी आपके मिलिट्री पर्सनल्स हैं उनको आप यहां से हटाएंगे। This is actually a very big thing. तो आपको ये चीज जरूर पता होनी चाहिए कि किस प्रकार से भारत के जो भी मतलब जो डिप्लोमेटिक रिलेशन है वो काफी ज्यादा हैम्पर हुए इस चीज की वजह से, ये आप थोड़ा सा ध्यान में रखना। और यहाँ तक कि हमने ये भी देखा कि जो मोइजू है उनकी सरकार गिरने तक की नौबत यहाँ पर आ गई थी उस समय। ये बहुत बड़ी चीज थी। इन्होंने बाद में चाइना से मदद भी मांगी थी कि किस प्रकार से you know China यहाँ पे मदद कर सकता है, टूरिस्ट को यहाँ पे भेज सकता है, क्योंकि इंडिया तो टूरिस्ट भेज नहीं रहा। ये सब जनवरी की बात है। तो एनीवेज उन्हीं चीजों के बीच में इनकी सरकार गिरने की नौबत आ गई थी, ये मैंने आपको बताया। और तब से ही ये बात चल रही थी कि किस प्रकार से जो भारत की मिलिट्री प्रेजेंस है उसको कम किया जाए वहां पे। और इसी के बीच में ये जो न्यूज आ रही है जो कि अभी मैंने डिस्कस किया कि 10 मार्च की डेडलाइन थी और उसको मद्देनजर रखते हुए अब मार्च से मई के बीच में हम लोग क्या देखते हैं, India will be withdrawing its military personnels from Maldives. ये पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस चीज को आपको ध्यान से देखना है। So I hope this point is absolutely clear to you guys. ये जो आइडिया है आपको ये ठीक ठाक समझ आ गया है, ऐसा मैं यहां पर मानता हूं। ठीक है जी। सो मतलब कोई दिक्कत किसी प्रकार की अगर है, कोई चीज नहीं समझ में आती है तो आप मुझे बता सकते हैं। You certainly can let me know in case there is any problem which you are not able to understand. ठीक है, क्लियर हो गया। सो, मतलब थोड़ी सी भी अगर डाउट कहीं पे आती है आपको, बोले थोड़ा सा भी पॉइंट समझ में नहीं आते हैं आपको, तो you can surely let me know. चलिए बहुत बढ़िया। सो आई थिंक मतलब things are absolutely clear. So having said that, मतलब मैं यही बताना चाहता हूं कि ये क्यों यहाँ तक नौबत आई, बस वो आपको समझना है, उससे आपको पूरी की पूरी पिक्चर क्लियर हो जाएगी। और मतलब भारत और Maldives के जो रिश्ते हैं उनमें जो एक फीकापन आया वो इसी इंसिडेंट की वजह से आया। And this is this is one very simple aspect we have to understand. अब देखिए इंडिया के प्राइम मिनिस्टर ने भी गलत नहीं किया, वो तो लक्षद्वीप की ब्यूटी को प्रमोट करेंगे ही टूरिज्म पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन Maldives के लोगों को इससे क्यों दिक्कत हुई ये उनकी प्रॉब्लम है। सो ये चीज़ आप समझिएगा और धीरे धीरे हम लोग देखेंगे कि और ज़्यादा जो मिलिट्री प्रेजेंस है वो ख़त्म होती रहेगी, कम होती रहेगी Maldives में, और यहाँ पे सिविलियन टीम्स जो हैं वो उसको रिप्लेस करती रहेंगी, बिकॉज भारत की ज़रूरत तो है Maldives को, चाहे कान ऐसे पकड़े चाहे कान ऐसे पकड़े, that is totally up to them. लेकिन वही बात है कि अब मिलिट्री टीम नहीं है तो ऑफ सिविलियन टीम संभालेगी, बट टीम्स तो चाहिए उनको।
जो स्किल्ड हों, जो केपेबल हों। तो इसीलिए ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी आगे and will will talk upon that. अगर और भी कोई अपडेट आता है उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। Till then take care, share करें इसको फ्रेंड्स के साथ। जय हिंद, जय भारत।
Keep imbibing. We believe in you.